दोस्तों, रोजाना Government Jobs की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए यहाँ से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लें। हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel Government Jobs Gyan पर। दोस्तों, आज है 10 फरवरी, एक बार फिर से हम आपके लिए 8 बड़ी भर्तियों की अपडेट लेके आ चुके हैं। किसी भी राज्य से आप अप्लाई कर सकते हो, महिला और पुरुष बोथ कैंडिडेट इन फॉर्म को भर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इनमें कुछ भर्तियां ऐसी निकली है जिनके लिए आपको कोई भी एग्जाम नहीं देना होगा। जी हाँ दोस्तों, लोक सेवा आयोग पीएससी पब्लिक सर्विस कमीशन में बड़ी भर्ती की अपडेट आ चुकी है। पुलिस विभाग में भी होमगार्ड की लेटेस्ट भर्ती की नोटिफिकेशन जारी हो चुकी है। कृषि विभाग भर्ती के लिए भी आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट जानकारी देंगे कि किन किन अन्य विभागों के अंतर्गत ये भर्तियां निकली है, किस पोस्ट के लिए कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज है, क्या पोस्ट वाइज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कैसे आप इन भर्तियों की नोटिफिकेशन की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक आप अप्लाई कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक। इस वीडियो को पूरा देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट क्लियर होंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई वक्त कमाए शुरू करते हैं आज की 8 बड़ी भर्तियों की पूरी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, जो फर्स्ट नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है पब्लिक सर्विस कमीशन में। लोक सेवा आयोग पीएससी के अंतर्गत ये भर्ती निकली है। पोस्ट है इसमें deputy collector, police sub inspector, district coordinator, jail superintendent, assistant municipal commissioner, education service, junior registrar, assistant registrar, assistant director, planning officer और Probation Officer की दो सौ बावन नंबर ऑफ वैकेंसीज है। सैलरी 9,300 से 34,800 प्रति माह के लिए प्रोवाइड की जाएगी। ग्रेजुएट डिग्री से आप आवेदन कर सकते हो। मिनिमम आयु सीमा 21 वर्ष है। मैक्सिमम आयु सीमा यूआर अनरिजर्व कैंडिडेट्स के लिए 35 वर्ष है और मैक्सिमम आयु सीमा SC ST male female candidates के लिए 40 वर्ष है। मैक्सिमम आयु सीमा ओबीसी बीसी कैंडिडेट्स के लिए 37 वर्ष है और मैक्सिमम आयु सीमा female UR OBC BC candidates के लिए 38 वर्ष है। बात अगर एप्लीकेशन फीस की की जाए तो UR EWS OBC schedule first या बीसी शेड्यूल सेकंड के लिए यहाँ पर छह सौ रुपये प्लस बैंक चार्ज आवेदन शुल्क है। एससी एसटी जो झारखंड स्टेट के कैंडिडेट है उनके लिए 150 प्लस बैंक चार्ज है। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट को कोई भी शुल्क जमा नहीं करना होगा। पेमेंट आप कर सकते हो online debit card, credit card, net banking या एसबीआई कलेक्ट से। सिलेक्शन होगा प्रीलिम्स एग्जाम और मेन एग्जाम्स के आधार पे। ऑनलाइन आप आवेदन कर सकते हो। झारखंड जॉब लोकेशन है, ऑल इंडिया से अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। J P S C dot G O V dot in इसकी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो, जो कि स्टार्ट होंगे 15 फरवरी 2021 से। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की 15 मार्च 2021 है। फीस पेमेंट करने की लास्ट डेट भी 16 मार्च 2021 है। प्रीलिम्स एग्जाम की डेट 2 मई 2021 है और मेन एग्जाम की डेट फोर्थ वीक ऑफ सितंबर 2021 में है। उसके बाद दोस्तों जो सेकंड नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड में। IOCL के अंतर्गत ये भर्ती है। पोस्ट है Technician Apprentice और Trade Apprentice की तीन सौ छियालीस खाली पद है। सैलरी आप नोटिस से चेक कर सकते हो। योग्यता की बात की जाए तो बारहवीं pass, graduate, ITI, diploma in engineering से आप अप्लाई कर सकते हो। आयु सीमा अठारह से चौबीस वर्ष है। फीस आपको जमा नहीं करनी होगी। सिलेक्शन भी होगा रिटन टेस्ट के आधार पे। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। इस भर्ती के लिए आप ऑल इंडिया से अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। I O C L dot com portal से ऑनलाइन कर सकते हो, जो कि स्टार्ट हो चुके हैं पाँच फरवरी दो हज़ार इक्कीस से। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की सात मार्च दो हज़ार इक्कीस है। रिटन टेस्ट की डेट इक्कीस मार्च दो हज़ार इक्कीस है। जहां दोस्तों क्वालिफाइड कैंडिडेट्स की लिस्ट यहां पर जारी होगी पच्चीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को। उसके बाद दोस्तों जो थर्ड नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है broadcast engineering consultants India limited में। BECIL के अंतर्गत ये भर्ती है। पोस्ट है C S S D technician, nuclear medicine technician, lab attendant, lab technician, junior medical record officer या Receptionist, Pharma Chemist या Chemical Examiner, Pharmacist, Dark Room Assistant, Medical Record Technician, Senior Mechanic और भी पोस्ट है। सभी के लिए एक सौ बीस खाली पद है। सैलरी की बात की जाए तो तैंतीस हज़ार चार सौ पचास, बयालीस हज़ार नौ सौ पचास, सत्रह हज़ार तीन सौ तीन, सत्ताईस हज़ार दो सौ पचास और कुछ पोस्ट के लिए तेईस हज़ार पाँच सौ पचास प्रति माह के लिए प्रोवाइड की जाएगी। योग्यता की बात की जाए तो दसवीं बारहवीं पास, ITI डिग्री डिप्लोमा से आप अप्लाई कर सकते हो। आयु सीमा अठारह से सत्ताईस, तीस, चालीस और इक्कीस से सत्ताईस, तीस, पैंतीस वर्ष है। फीस की वही बात की जाए तो U R O B C ex serviceman के लिए आठ सौ तीस रुपये फीस है। S C S T P W D E W S candidates के लिए छः सौ रुपये फीस है। पेमेंट आप ऑनलाइन कर सकते हो। सिलेक्शन होगा टेस्ट या इंटरव्यू के आधार पे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। BECIL डॉट कॉम ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो, जो कि स्टार्ट हो चुके हैं आठ फरवरी दो हज़ार इक्कीस से। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की बाईस फरवरी दो हज़ार इक्कीस है। उसके बाद दोस्तों जो फोर्थ नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड में। हाल के अंतर्गत ये भर्ती है। पोस्ट है Engineering Graduate Apprentice, Technician Diploma Apprentice की एक सौ पैंसठ यहाँ पर खाली पद है। सैलरी ग्रेजुएट Apprentice के लिए नौ हज़ार है, Diploma Apprentice के लिए आठ हज़ार पर माह के लिए है। डिग्री या डिप्लोमा इंजीनियरिंग से आप अप्लाई कर सकते हो। हाल रूल के अकॉर्डिंग आयु सीमा तय की जाएगी। फीस भी आपको जमा नहीं करनी होगी, न ही एग्जाम देना होगा, मेरिट से चयन किया जाएगा। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। नासिक महाराष्ट्र जॉब लोकेशन है। ऑल इंडिया से अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। All dash India dot C O dot in ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की पच्चीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस है। उसके बाद दोस्तों जो फाइव नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है पुलिस डिपार्टमेंट में। पुलिस विभाग में Home Guard Volunteer की भर्ती है। वेरियस पद खाली है। दस हज़ार से बारह हज़ार सैलरी है। दसवीं पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। आयु सीमा अठारह से पचास वर्ष है। फीस आपको जमा नहीं करनी होगी। सिलेक्शन होगा physical fitness test, trade test, document verification, medical examination के आधार पे ऑफलाइन आवेदन कर सकते हो। चंडीगढ़ जॉब लोकेशन है। Chandigarh police dot G O V dot in इसकी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है जिससे आप इस भर्ती का आवेदन पत्र डाउनलोड कर सकते हो।
लास्ट डेट आवेदन सेंड करने की 14 फरवरी 2021 है। उसके बाद दोस्तों जो सिक्स नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में, कृषि विभाग के अंतर्गत भर्ती है। पोस्ट है Agriculture Development Officer ADO, Assistant Agriculture Engineer AAE और Junior Engineer JE की एक सौ सत्तावन वैकेंसीज है। सैलरी Agricultural Development Officer और असिस्टेंट एग्रीकल्चर इंजीनियर के लिए तीस हज़ार से एक लाख दस हज़ार है। Junior Engineer JE के लिए चौदह हज़ार से साठ हज़ार पाँच सौ है। डिग्री या डिप्लोमा एग्रीकल्चर या इंजीनियरिंग से आप अप्लाई कर सकते हो। आयु सीमा 21 से 40 वर्ष है। फीस आपको जमा नहीं करनी होगी। सिलेक्शन होगा OMR based multiple choice type test और पर्सनल इंटरव्यू के आधार पे। ऑनलाइन तरीके से आप आवेदन कर सकते हो। असम जॉब लोकेशन है, ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हो। A U dot A C dot in portal से ऑनलाइन कर सकते हो, जो कि तीन फरवरी से चल रहे हैं। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की पंद्रह फरवरी दो हज़ार इक्कीस है। उसके बाद दोस्तों जो सेवन नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड में। भेल के अंतर्गत ITI Trade Apprentice के लिए तीन सौ पद खाली है। सात हज़ार रुपये सैलरी प्रति माह के लिए है। टेंथ पास प्लस ITI से आप अप्लाई कर सकते हो। आयु सीमा अठारह से सत्ताईस वर्ष है। फीस आपको जमा नहीं करनी होगी। सिलेक्शन होगा बिना एग्जाम के मेरिट के आधार पे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। Bhopal MP Madhya Pradesh job location है, ऑल इंडिया से अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। B P L dot B L dot com portal से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो, जो कि दो फरवरी से चल रहे हैं। लास्ट डेट ऑनलाइन आवेदन करने की बाईस फरवरी दो हज़ार इक्कीस है। ऑनलाइन फॉर्म की हार्ड कॉपी सेंड करने की लास्ट डेट भी दो मार्च दो हज़ार इक्कीस है। उसके बाद दोस्तों जो एट और लास्ट नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है कोऑपरेटिव डेयरी फेडरेशन लिमिटेड में। सहकारी डेयरी फेडरेशन लिमिटेड के अंतर्गत ये भर्ती है। पोस्ट है general manager, deputy manager, assistant manager, assistant accountant, assistant dairy chemist, boiler operator, JE lab assistant, dairy technician, electrician, junior accountant, plant operator, livestock supervisor, fitter, welder, helper और डेयरी सुपरवाइजर की पाँच सौ तीन यहाँ पर खाली पद है, जिनके लिए आपसे ऑनलाइन आवेदन पत्र मंगाए जा रहे हैं। सैलरी की बात की जाए तो बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ, नौ हज़ार तीन सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ, पंद्रह हज़ार छः सौ से उनतालीस हज़ार सौ है अलग अलग पोस्ट के लिए। दसवीं बारहवीं ITI ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट से आप अप्लाई कर सकते हो। आयु सीमा इक्कीस से चालीस वर्ष है। बात अगर फीस की की जाए तो जनरल क्रीमी लेयर और बीसी या एमबीसी के लिए बारह सौ है। S C S T non creamy layer B C W S और एमबीसी डिजेबल कैंडिडेट जो राजस्थान के उनके लिए छः सौ रुपये शुल्क है। सिलेक्शन होगा ऑनलाइन एग्जामिनेशन के आधार पे। पैटर्न के और सिलेबस की कंप्लीट डिटेल्स नोटिफिकेशन में ही दी गई है। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। राजस्थान जॉब लोकेशन है, ऑल इंडिया से ऑनलाइन कर सकते हो। Raj C R B dot Rajasthan dot G O V dot in इसकी ऑफिशियल गवर्नमेंट वेबसाइट है, जिससे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की छब्बीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस है। तो दोस्तों ये थी आज की यानी कि दस फरवरी दो हज़ार इक्कीस की टॉप एट भर्तियों की पूरी जानकारी। अगर आपको अब इन भर्तियों के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो उसके लिए आपको हमारी वेबसाइट का लिंक नीचे description plus first comment box में मिल जाएगा और हमारे इस पेज पर विजिट करके आप यहीं से किसी भी भर्ती की नोटिफिकेशन की पीडीएफ सिंपली डाउनलोड कर सकते हो। लिंक यहीं पर प्रोवाइड किए गए हैं। आवेदन करने के लिए भी यहीं पर आपको लिंक दिए गए हैं। आप किसी भी भर्ती के लिए डायरेक्टली यहीं से आवेदन कर सकते हो।
तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ साथ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर हम डेली Government Jobs की ऐसी ही बिग अपडेट अपलोड करते हैं।